ये देखकर आप समझ ही गए होंगे कि मैंने आज कौन सा cake बनाया है। तो आज मैं बनाने वाली हूँ dream cake, जिसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डार्क कंपाउंड लिया है। डार्क कंपाउंड 100 ग्राम मैंने यहाँ पे लिया है और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके और इसे एक साइड में रख लेंगे, इसे बाद में यूज़ करना है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ मिल्क कंपाउंड और डार्क कंपाउंड दोनों ही। डार्क कंपाउंड और मिल्क कंपाउंड दोनों 50 ग्राम 50 ग्राम के हिसाब से लेना है और उससे भी बारीक कट कर लेना है और 30 सेकेंड के लिए माइक्रोवेव में मेल्ट कर लेना है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा मेल्ट और करना चाहिए तो आप 10 सेकेंड के लिए और गर्म कर लें इसे। आप चाहें तो इसे डबल बॉयलर में भी मेल्ट कर सकते हैं, वो भी एक आसान सा तरीका है। dream cake बनाने के लिए इस तरीके का बॉक्स आता है, छोटे बॉक्स भी आते हैं और बड़े बॉक्स भी आते हैं। मैंने आठ इंच का ये बॉक्स लिया है और आप इस जब ये cake कट करते हैं तो उसके ऊपर एक चॉकलेट का लेयर रहता है। उस लेयर को बनाने के लिए मैंने डार्क कंपाउंड और मिल्क कंपाउंड को अच्छी तरीके से मेल्ट किया है। अब मिक्स भी कर लेंगे इसको पूरी तरीके से और ये हमारा रेडी हो गया है चॉकलेट। और अब मैं इसके ऊपर बॉक्स के ऊपर ही पार्चमेंट पेपर बिछाऊँगी और उसके ऊपर ये डाल दूँगी। इससे हमें परफेक्ट बॉक्स का साइज़ मिल जाएगा कि अगर मैं इसको बनाने के बाद cake के ऊपर रखूँगी तो ये आसानी से उसके ऊपर चला जाए। 240 ml के कप से मैंने यहाँ पे दो कप दूध लिया है और वन फोर्थ कप यहाँ पे मैं चीनी का यूज़ कर रही हूँ। वन फोर्थ कप से एक चम्मच कम ले अगर आपको मीठा कम पसंद है तो। और यहाँ पे टू टेबल स्पून मैं कस्टर्ड पाउडर ले रही हूँ, जिसे मैंने आधे कप दूध में घोल लिया है। यानी कि डेढ़ कप के बराबर जो दूध है मैंने, डेढ़ कप दूध मैंने उबलने के लिए बिठा दिया है, चीनी डालकर मीडियम फ्लेम पे। और बाकी बचे आधे कप में मैंने कस्टर्ड पाउडर मिक्स कर लिया था और उसे तैयार करके रखा है। और दूध में उबाल आ चुका है, इसमें मैं कस्टर्ड पाउडर का जो मिक्सचर है उसे मैं डाल दूँगी और लो फ्लेम पे इसे कम से कम चार से पाँच मिनट तक उबाल आने देंगे। उबाल आने के बाद चार पाँच मिनट इसे पका लेंगे चलाते हुए, क्योंकि नीचे चिपक सकता है, इसलिए आप इसको चलाते रहें। चलाते रहने से इसमें कोई भी गुठली भी नहीं बनेगा और ये हमारा प्रॉपर तैयार हो जाएगा। तो कस्टर्ड बनकर तैयार है, आप देख सकते हैं मैं इसी तरीके से चलाते हुए इसे पका रही हूँ और चार मिनट हो चुके हैं। अब इसमें मैं डालूँगी जो मैंने सबसे पहले 100 ग्राम जो चॉकलेट रखा था डार्क कंपाउंड कट करके, उसे मैं इसमें डाल दूँगी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। लेकिन गैस की फ्लेम को ऑफ़ करने के बाद ही इसमें चॉकलेट डालना है। यहाँ पे हमारा चॉकलेट मिक्स हो रहा है, पूरी तरीके से मिक्स हो जाएगा। तो उसके बाद अगर आपका मन करे तो इसे छान भी सकते हैं, ना मन करे तो आप छोड़ भी सकते हैं, कोई इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं इसे छान रही हूँ।
कभी कभी कस्टर्ड के छोटे छोटे जो बबल रह जाते हैं या फिर चॉकलेट थोड़ा थोड़ा खुरदरा रह जाता है, इसके लिए मैंने यहाँ पे इसे छान लिया है अच्छी तरीके से और इसे फ्रिज में ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। हमारा ये गनाश भी तैयार है। अब मेरा ये चॉकलेट जो ऊपर से रखा जाएगा वो भी तैयार है। तो अब मैं cake टिन में ही cake को बेक करूँगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है, वन टीस्पून रिफाइंड ऑयल और डेढ़ कप जब चॉकलेट प्रीमिक्स लिया है तो उससे आधे से थोड़ा कम मैंने यहाँ पे पानी लिया है, क्योंकि जितना प्रीमिक्स होता है उस आधे से थोड़ा सा कम पानी यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे मैं इसे अच्छे तरीके से घोल लूँगी। आठ इंच के cake टिन में बनाने के लिए इतना बैटर सफिशियंट है, इसलिए अगर आप आठ इंच के cake टिन में बना रहे हैं तो आप डेढ़ कप प्रीमिक्स ज़रूर यूज़ करें। आप देख सकते हैं नीचे कोई भी मैंने पार्चमेंट पेपर नहीं लगा, कोई रिफाइंड ऑयल नहीं लगा, डायरेक्ट मैंने cake टिन में इस cake के बैटर को डाल दिया है। अब मैं इसे फोर्टी मिनट के लिए बेक करूँगी। ओटीजी को मैंने 160 डिग्री पे प्रीहीट कर लिया है और 160 डिग्री पे इसे 40 मिनट के लिए बेक कर लिया और ये ठंडा हो चुका है पूरी तरीके से। Cake स्पंज हमारा तैयार है। अब मैं आगे आपको बताती हूँ करना क्या है। आप देख सकते हैं इस तरीके से फोक से मैंने इसमें बहुत सारे लिए छेद कर लिए हैं ताकि इसके अंदर जो मैं अभी गनाश डालूँगी वो चला जाए और इसका टेस्ट और बढ़ जाए। लेकिन थोड़ा सा इसमें मैं हल्का सा पानी डालूँगी किनारों में और इससे थोड़ा सा पहले पानी से सोक करूँगी। अगर आपको घर में खाना है और इससे बहुत दिन रख के नहीं खाना है, दो तीन दिन ये चल जाएगा इस तरीके से अगर पानी से सोक करेंगे। अगर आपको घर में खाना है, रख कर खाना नहीं है, तो आप यहाँ पे मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं, मिल्क से भी सोक कर सकते हैं। लेकिन कस्टमर के यहाँ देना था और हो सकता है वो दो तीन दिन रख कर खाएं, इसलिए मैंने यहाँ पे पानी का यूज़ किया है। और इस तरीके से कस्टर्ड से जो मैंने गनाश तैयार किया था उससे मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसे टैप करूँगी अच्छी तरीके से ताकि जो मैंने होल किया है उसके अंदर ये गनाश चला जाए और अच्छी तरीके से cake सेट हो जाए। तो अब मैं इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ूंगी। आपको मैं दिखा दे रही हूँ, ये 800 ग्राम के करीब ये हो जाता है। Cake टिन का वज़न 110-20 ग्राम के करीब है, लेकिन इसके ऊपर जो मैं चॉकलेट रख रही हूँ वो भी 100 ग्राम का है। यानी ये प्रॉपर cake टिन को हटा भी दिया जाए तो ये 800 ग्राम का ये बनकर तैयार होता है। इसके लिए मैंने 300 प्राइस तय किया था। 300 टू 350 तक ले सकते हैं आउट मोल्ड। अगर आपको इस तरीके का cake टिन कस्टमर को दे देना है हमेशा के लिए तो आप उसका कॉस्ट ऐड करें। अगर कस्टमर इसे रिटर्न कर देंगे बिना कुछ नुकसान पहुंचाए, जैसे आस पड़ोस में देना हो और उनको ये cake टिन नहीं चाहिए तो आप इसे वापस भी ले सकते हैं। उस स्थिति में आप इसका प्राइस 300 टू 350 ले सकते हैं। मैंने 300 इसका प्राइस लिया था।